तो चलिए दोस्तों, अभी हम लोग बात करते हैं कि फिक्स्ड Overhead Expenditure Variance को कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो मान लेते हैं कि एक कंपनी है जिसका नाम है टाटा। टाटा कंपनी ने प्लान किया, बजट बनाया कि वो टोटल 10 गाड़ियाँ बनाएगी, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और उन 10 गाड़ियों को बनाने के लिए जो प्लांट को ये रेंट पर लेगी उसका टोटल रेंट 120 रुपीज़ है। इसका मतलब है कि जब भी एक सिंगल गाड़ी बनेगी उस गाड़ी की वजह से 12 रुपीज़ का फिक्स्ड कॉस्ट इस कंपनी का होने वाला है। अब देखिए, मैं मान लेता हूँ, देखिए इन्होंने रेंट का प्लान बनाया था कि जो भी पर्सन है वो रेंट कितना लेने वाले हैं इनसे, वो 120 रुपीज़ का रेंट लेने वाले हैं। अब देखिए रियल लाइफ में जो रेंट का अमाउंट है वो अलग हो सकता है डेफिनेटली। क्यों? क्योंकि रियल लाइफ में जब ये जगह जो है, ये जो फैक्ट्री है, ये रेंट पर लेने के लिए गए, तब जो इस फैक्ट्री के ओनर ने बोला कि भाई मैं रेंट पर दे दूंगा, बट इस ज़मीन की रेट्स बहुत ज़्यादा महंगी हो गई है। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट ने बहुत सारे नए रेगुलेशंस लेकर आ गए हैं, उसकी वजह से प्रॉपर्टीज़ के टैक्सेस बढ़ गए हैं, उसकी वजह से जो ये जो ज़मीन है इसके आसपास में डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा स्पीड से हो रहा है, जो भी रीज़न है तो उसकी वजह से रेंट ज़्यादा लगेगा। तो ये जो टाटा कंपनी है, टाटा ने बोला चलो बताओ कितना रेंट लगेगा, तो उन्होंने बोला 140 रुपीज़ का रेंट लग जाएगा, ठीक है। अब देखिए सिर्फ इन दो नंबर्स के ऊपर हम लोग बात करेंगे। एक तो बजट इन्होंने बनाया था कि रेंट कितना होगा 120 का, और एक्चुअल में जो रेंट है वो 140 का है। अब आप सोचिए, देखिए इन्होंने प्लान किया था कि भाई मेरा 120 रुपीज़ का खर्चा होगा, और एक्चुअल में इनके पिगी बैंक से, इस कंपनी के पॉकेट से कितने पैसे खर्चे के नाम से जा रहे हैं, आप बोलेंगे 140 रुपीज़ खर्चे के नाम से, आउटफ्लो के नाम से जा रहे हैं। तो एक बात बताओ, क्या प्लान के कंपैरिजन में कम पैसे गए हैं कि ज़्यादा गए हैं? आप बोलेंगे प्लान के कंपैरिजन में ज़्यादा गए हैं। 120 का प्लान था, 140 चले गए हैं। तो आप बोलेंगे, आप बोलेंगे हमारा 120 का प्लान था, 140 रुपीज़ चले गए, इसका मतलब हमारे कितने रुपीज़ एक्स्ट्रा चले गए, 20 रुपीज़ एक्स्ट्रा चले गए। ये जो आपके 20 रुपीज़ एक्स्ट्रा चले गए हैं ना, इसी 20 रुपीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं फिक्स्ड Overhead Expenditure Variance. क्या बोलते हैं इसको? आप बोलेंगे इसी 20 को बोलते हैं हम लोग फिक्स्ड Overhead Expenditure Variance. क्यों? क्योंकि देखो आपने प्लान किया था 120 का खर्चा, ये भी खर्चा है, आपने खर्च में खर्चा किया 140 का, तो आपने एक्सपेंडिचर जो है वो कंपैरेटिवली ज़्यादा कर दिया, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछे फिक्स्ड Overhead Expenditure Variance का फॉर्मूला क्या होगा, तो इसका फॉर्मूला भी आप लोग बना सकते हैं। क्या आप बोलेंगे कि भाई हमारा इसका फॉर्मूला बनेगा, जिसके अंदर हम लोग क्या लिखेंगे, आप बोलेंगे बजटेड, बजटेड फिक्स्ड ओवरहेड, उसमें से क्या लेस कर देंगे, आप बोलेंगे ये बजटेड 120 थे, उसमें से लेस कर देंगे हम लोग हमारे एक्चुअल फिक्स्ड यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एक्चुअल फिक्स्ड ओवरहेड। अगर आप ये चीज़ करेंगे तो आप बोलेंगे जो हमारा नंबर आएगा हम लोग उसको क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे जो हमारा नंबर आएगा वो हमारा फिक्स्ड Overhead Expenditure Variance का नंबर होगा। तो अब अगर आपसे कोई पूछे बजटेड फिक्स्ड ओवरहेड कितना, तो आप सीधा बोल देंगे 120। आपसे कोई बोले एक्चुअल ओवरहेड कितना फिक्स्ड ओवरहेड, आप बोल देंगे 140, और दोनों का जो डिफरेंस है 20, वो आपका adverse fixed overhead expenditure variance हो जाएगा। सो आई होप कि आपको ये बात समझ में आई होगी, बहुत ही बेसिक और बहुत ही आसान बात थी। Thank you so much.